बेरोजगार अगर चाहे कि भाई आपसे लोन लेके बिजनेस शुरू करें, आसानी से मिल जाता है या लोग लोगों के दिमाग में ये बैठा हुआ कि उद्योग विभाग के चक्कर लगाएंगे, बैंक की ठोकरें खाएंगे, बैंक मैनेजर ना बोल देगा लास्ट में, नहीं होगा, या कहीं घूस देना पड़ेगा, कहीं पैरवी करना पड़ेगा, तो क्या आसानी से लोन हो जाता है अगर सच में जो जरूरतमंद है उनको?
देखिए, कुछ दिक्कतें आती हैं, घूस लोग मांगते हैं वहाँ पे, लेन देन की बात होती है, तो वहाँ पे एक ऐसा व्यक्ति जो लोन लेना चाहता है वो वहाँ पे दब जाता है, कुचल जाता है और उसको बहुत परेशानी होती है।
हम्म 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 दब जाता। हम्म
उसी को लेकर के सरकार ने डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन का रिक्रूट किया है।
हम्म
इसका फायदा ये होता है कि एक डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन जो होता है वो जो लोन लेने वाला है, यानी कि जो कस्टमर है, वो और बैंक के बीच में एक ब्रिज का काम करता है।
हम्म अच्छा।
यानी कि हम लोग डायरेक्ट कस्टमर से फाइल्स उसका ले करके उसको लॉग इन करके, हम लोग का ऑलरेडी कोड मिला हुआ है, तो उसके हिसाब से उसमें बहुत सारे रिपोर्ट्स लगाने होते हैं, लगा के हम लोग बैंक में भेज देते हैं।
हम्म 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 तो वो डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन सर हैं अपने gopalganj में। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वापस से एक नए वीडियो में। आज मेरे पीछे बैकग्राउंड में देख रहे होंगे jila udyog kendra gopalganj। ये अपनी बिल्डिंग उद्योग विभाग को मिल चुकी है gopalganj में, और ये आप सभी को सबसे पहले इसको ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। ये भाई आपके gopalganj में उद्योग केंद्र बन चुका है। अब तक ये उद्योग विभाग किराए के मकान में चल रहा था और उद्योग विभाग उतना सक्रिय आज से पाँच साल पहले देखा जाए तो नहीं था। चार पाँच साल, चार से पाँच सालों में काफ़ी तेज़ी से उद्योग विभाग की ज़रूरतें बढ़ी है, काम भी बढ़ा हुआ है और लगातार इसके माध्यम से लोग उद्योग लगा चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पहुँचे हुए हैं। बहुत सारी योजनाएं हैं सरकार की जिसके बारे में लोगों को जानकारी का अभाव होता है, जिस वजह से लोग उद्योग लगा नहीं पाते हैं, विदेश चले जाते हैं या दूसरे के यहाँ नौकरी करते हैं या कहीं और दिल्ली पंजाब जाके ठोकरें खाते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सरकार की कौन-कौन सी योजनाएं हैं और उसका लाभ कैसे आप आसानी से ले सकते हैं। आपको भी लोन मिल सकता है, आप भी अपना उद्योग शुरू कर सकते हैं, आप भी लोगों को रोजगार दे सकते हैं। ये पॉसिबल हो सकता है उद्योग विभाग के वजह से। आप लोगों को जानकारी का अभाव होता है, आप लोग पता नहीं होता कि भाई लोन कैसे। हमारे लोग कहते हैं कि जब आ, हम लोग मैसेज देते हैं वीडियो में भाई बड़ा नौकर होने से अच्छा है छोटा मालिक बने, तो लोगों का कमेंट आता है कि भाई हमारे पास पूंजी ही नहीं है, कैसे हम बिजनेस शुरू करें, दूसरे के यहाँ नौकरी नहीं करें तो क्या करें। लेकिन अपना बिजनेस बिना पैसे का कैसे शुरू करेंगे, कैसे सरकार की योजनाओं का लाभ लेंगे, उसके बारे में आज पूरा डिटेल हम लोग बात करने वाले हैं। आज हमारे साथ फणींद्र सर हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
जी जी।
सर डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन है उद्योग विभाग के। ये इनका काम होता है कि जो बेरोजगार लोग हैं उनको सेलेक्ट करें, जो लोग आते हैं उनमें से सेलेक्ट करें कि कौन से जेन्युइन लोग हैं, किसको सच में जरूरत है, पैसे दिए जाएं तो सच में कौन लोन लेके बिजनेस शुरू करेगा, कौन लोगों को रोजगार देगा। ऐसे लोगों को नहीं कि भाई जो लोन लेके घर बनाने में लग जाए, बेटी की शादी में लग जाए, जमीन खरीदने में लग जाए या उसको खा के खत्म कर दें। तो ऐसे लोगों का चूज करना इनका काम होता है कि भाई कैसे लोगों को फिल्टर करें, किसको सच में जरूरत है।
किनको अगर आपको लग रहा है ना कि भाई हमें ज़रूरत है, हमें लोन चाहिए, लोन मिल नहीं रहा है, सीधे संपर्क करेंगे। सर का हम नंबर देंगे, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, पूरा डिटेल बात करेंगे। सर सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आ, हम आपसे हम आपसे जानना चाहेंगे कितनी योजनाएं हैं सरकार की जो लोगों को अब तक पता नहीं है और अभी चल रहा है, लोग उसका लाभ भी ले रहे हैं।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, योजनाएं तो लगभग 15 से 18 के आसपास है। जैसे विश्वकर्मा योजना हो गया, अभी PMFME चल रहा है, PMEGP चल रहा है, इस तरह से ढेर सारी योजनाएं हैं।
हम्म। हम्म। सब एक बेरोजगार, अगर बेरोजगार को ही लोन चाहिए, बेरोजगार अगर चाहे कि भाई आपसे लोन लेके बिजनेस शुरू करें, आसानी से मिल जाता है? या लोग लोगों के दिमाग में ये बैठा हुआ कि उद्योग विभाग के चक्कर लगाएंगे, बैंक की ठोकरें खाएंगे, बैंक मैनेजर ना बोल देगा लास्ट में, नहीं होगा, या कहीं घूस देना पड़ेगा, कहीं पैरवी करना पड़ेगा, तो क्या आसानी से लोन हो जाता है अगर सच में जो जरूरतमंद है उनको?
देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, क्योंकि सबसे जो महत्वपूर्ण बात है, आपने कहा कि जैसे लोन, लोग लोन लेने की कोशिश करते हैं, बैंक में जाते हैं, कुछ दिक्कतें आती हैं, घूस लोग मांगते हैं, वहाँ पे लेन देन की बात होती है, तो वहाँ पे एक ऐसा व्यक्ति जो लोन लेना चाहता है वो वहाँ पे दब जाता है, कुचल जाता है और उसको बहुत परेशानी होती है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 दब जाता। हम्म।
उसी को लेकर के सरकार ने डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन का रिक्रूट किया है।
हम्म।
इसका फायदा ये होता है कि एक डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन जो होता है वो जो लोन लेने वाला है, यानी कि जो कस्टमर है, वो और बैंक के बीच में एक ब्रिज का काम करता है।
हम्म। अच्छा।
यानी कि हम लोग डायरेक्ट कस्टमर से फाइल्स उसका ले करके उसको लॉग इन करके, हम लोग का ऑलरेडी कोड मिला हुआ है, तो उसके हिसाब से उसमें बहुत सारे रिपोर्ट्स लगाने होते हैं, लगा के हम लोग बैंक में भेज देते हैं।
हम्म। हम्म। तो वो डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन सर हैं अपने gopalganj में, तो क्या आप लोग अभी तक लोन कराए हैं किसी का?
हाँ बिल्कुल, हम लोग कई सारे हमारे लोन सैंक्शन भी हुए हैं।
हम्म।
तो इसमें होता क्या है कि मेनली हम लोग का काम ये होता है कि एक आम आदमी आता है तो जो आ करके अगर jila udyog kendra में यहाँ पे आता है तो यहाँ पे कुछ डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन मिल जाते हैं, जिसको शॉर्ट में DRP बोलते हैं।
हम्म। आपके जैसे और भी लोग होंगे?
जी, और भी हमारे जैसे लोग हैं।
हम्म।
तो इसका मेन फायदा ये होता है कि एक कस्टमर को सही इन्फॉर्मेशन हम लोग दे सकें और सही इन्फॉर्मेशन दे करके उसके फाइल को बैंक तक पहुंचाएं और बैंक जो है अपनी वेरीफाई करती है उसके लैंड को, और एक आम आदमी बहुत आसानी से अपने उद्योग को लगा सकता है।
हम्म। हम्म। मतलब मैं ये पूरा क्वेश्चन में मैं ये आपसे जानना चाहता हूं कि क्या आसानी से लोन हो सकता है? जो बेरोजगार लोग वीडियो देख रहे हैं वो आपसे संपर्क करें तो ये पॉसिबल है कि उनका उद्योग शुरू हो सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत आसानी से हो सकता है और उनका एक रुपये भी खर्च नहीं होगा और एक रुपये भी किसी भी तरह का कोई खर्च यहाँ पे नहीं है।
हम्म। हम्म।
उनको बहुत आसानी से लोन मिल जाएगा और वो अपने उद्योग को, अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं।
तो अभी सरकार की जैसे बहुत सारी योजनाएं आपने बताया, जैसे मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, ये तो साल में एक बार आता है जिसमें 50 परसेंट सब्सिडी होता है, उसके बारे में कई सारे वीडियो मैंने शूट किया हुआ है।
जी जी, साल में एक बार। जी
अभी दो दिनों पहले खत्म हुआ लघु उद्यमी योजना जिसमें दो लाख रुपए तक देना था छोटे छोटे उद्यमियों को।
जी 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 बिल्कुल।
अभी कौन सी योजना बेस्ड है अपने बिहार में जो आपसे मिलके उसका लाभ ले सके कोई?
देखिए अभी जो सबसे बेस्ट जो योजना है, तो सबसे बेस्ट योजना तो दो तरह से अभी हमारे यहाँ जो है चल रही है।
हम्म।
एक तो PMEGP है और दूसरा है PMFME।
हम्म।
तो PMEGP में क्या है कि एग्जैक्टली गवर्नमेंट ये देखना चाहती है कि जो व्यक्ति जिस काम को पहले से कर रहा है, जिसमें उसका अपना अनुभव है पहले से, उसी में अगर वो बड़े लेवल पे काम करना चाहते हैं तो उसके लिए भी गवर्नमेंट लोन दे रही है, अपने विभाग से लोन मिल रहा है, जिसमें कोई किसी भी तरह का दिक्कत नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
वो
मतलब जो पहले से बिजनेस है उसको सपोर्ट कर रही है सरकार।
हाँ, सपोर्ट में जैसे कि मान लीजिए कोई आ, कुछ मैन्युफैक्चरिंग करना चाह रहा है या उसका एक्सपीरियंस है और वो चाह रहा है कि हम एक उद्योग लगा सकते हैं, तो वो लगा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तो ये हो गया।
हम्म।
दूसरा, अगर हम चाहते हैं कि एकदम बढ़िया से आत्मनिर्भर बने तो उसके लिए गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी चीज़ों को लेके वो किया है, जैसे फूड प्रोसेसिंग के
हम्म। जस्ट पहले ये क्लियर कीजिए, PMEGP योजना में नए उद्यमियों के लिए नहीं है?
है, नए उद्यमियों के लिए है।
हम्म।
जैसे कोई ऐसा व्यक्ति है जो पहले कहीं पे जॉब कर रहा था, नौकरी कर रहा था, जैसे किसी दूसरे देश में या अपने ही देश में, तो वो चाह रहा है कि हम अपने जिले में जा करके हम एक उद्योग लगाएं, इसको खुद ही मैन्युफैक्चरिंग करें, जैसे गेट बनाएं, ग्रिल बनाएं, जैसे लोहे का गेट आप देख रहे हैं।
हम्म। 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 तो ये कैसे डिसाइड करते हैं कि ये दूसरे राज्य में काम कर रहे थे? ऐसे भी तो लोग हो सकते हैं जो अभी अभी पढ़ाई शुरू किए हों और वो उद्यमी बनना चाहते हो, पढ़ाई खत्म किए हों और उद्यमी बनना चाहते हैं, वो भी लाभ ले सकते हैं।
जी, मतलब ऐसा श्योर नहीं है कि एकदम वो पहले से एक्सपीरियंस्ड हो, लेकिन गवर्नमेंट का फोकस है कि जो पहले से कर रहे हैं वो और भी ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं, तो वो भी कर सकते हैं।
हाँ। हम्म।
और जो नए लोग हैं जो अभी अभी पढ़ाई ख़त्म किए हैं, वो चाहे उद्योग लगाना तो वो भी लगा सकते हैं।
अच्छा, ये कहीं से भी ऑल ओवर इंडिया से वीडियो देख रहे हैं, ये पूरे भारतवर्ष में ये योजना चल रही है, ये प्रधानमंत्री की योजना है, सिर्फ बिहार की बात हम लोग नहीं कर रहे, पूरे भारत में ये योजना अभी लागू है, PMEGP प्रधानमंत्री का योजना है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं जी,
अच्छा, दूसरा क्या बता रहे थे, कौन सी? अच्छा, PMEGP के अंदर में बहुत सारी योजनाएं, बहुत सारे उद्योग होंगे,
PMFME बहुत सारी, जो भी जो भी बिजनेस आप करना चाहते हैं वो सारा का सारा इसमें आ जाता है।
तो उसमें क्या पेपर देना होता होगा आप लोगों को, क्या क्या चाहिए?
उसमें कुछ नहीं, बस आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक का छह महीने का स्टेटमेंट चाहिए, और जो प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं वो सीए द्वारा बनाया हुआ प्रोजेक्ट प्रोफाइल चाहिए बस।
हम्म। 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 मतलब आपको जो पैसा जो लेंगे, कहाँ कहाँ खर्च करेंगे, वो सीए से, जैसे केस करने जाते हैं जब आप कोर्ट में, तो वकील की भाषा कोर्ट समझती है, वैसे ही ये सारी चीजें बैंक या उद्योग विभाग या जो भी संस्था होती है सीए की भाषा समझती है।
हम्म हम्म राइट,
तो सीए से जो पैसा लेंगे आप, कहाँ कहाँ खर्च करेंगे, उसका पूरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट चाहिए आप लोगों को कि भाई सेड में कितना, मशीनरी में कितना, रॉ मटेरियल में कितना, ये सारी चीज़ें आपको चाहिए।
रिपोर्ट चाहिए,
वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप देंगे और अपनी जो लीगल डॉक्यूमेंट होगा वो आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह जो चीज़ें होगा वो चाहिए।
राइट,
और उससे पहले डिसीजन करना होता होगा कि भाई हम कौन सा उद्योग ले रहे हैं, वो सारा प्रोजेक्ट रिपोर्ट में आ जाएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल, जी जी
तो वो सारे पेपर आपको प्रोवाइड करेंगे, तो आप लोग बैंक से संपर्क करके अब जो भी चीज़ें होता होगा प्रोसेस पूरा करते हैं।
जी हाँ हाँ।
और दूसरी योजना कौन सी बता रहे थे?
दूसरी है फूड प्रोसेसिंग योजना PMFME, जो बहुत ज़्यादा मतलब लोकप्रिय हुआ है पूरे बिहार में, पूरे देश में लोकप्रिय हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें कोई भी ऐसी चीज़ हम लगा सकते हैं, कोई भी ऐसा यूनिट, जैसे पापड़ हो, पापड़ उद्योग हो गया, कुरकुरे, हाँ, जो फूड, फूड, हाँ जी जी, फूड वाली
मतलब PMFME मतलब फूड वाली, जो एफ का मतलब इसमें फूड ही है, फूड फूड वाली कोई भी जो बिजनेस करेंगे, खाने पीने की वस्तुओं को बनाने का या पैकेजिंग का जो काम करेंगे, उसके लिए ये योजना है PMFME।
हम्म F M A.
हाँ, उसमें क्या बता रहे थे?
तो इसमें किसी भी तरह का कोई भी ऐसा प्रोडक्शन जो खाने पीने के लिए होता है उसका उद्योग लगा सकते हैं। कोई भी ऐसे हमारे पास पचास साठ चीज़ों की लिस्ट भी है, मैं आपको पढ़ के तो पूरा नहीं सुना सकता, कुछ बता देता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
एक अचार निर्माण, पापड़ निर्माण, चिप्स निर्माण, जूस फ्रूट निर्माण, नमकीन मिक्सचर निर्माण, सत्तू निर्माण, पनीर निर्माण, पोटैटो फ्रेंच, मिर्ची पाउडर निर्माण, मसाला निर्माण, इस तरह से बहुत सी चीज़ें, आइसक्रीम निर्माण।
मैंने खाने पीने की जैसे ऑयल मिल हो गया, ये सारी चीज़ें इसी में आएगी।
जी जी जी
आटा, सत्तू, बेसन पैकिंग, ये सब सब चीज़ें खाने पीने वाले में ही आएगा, या कोल्ड ड्रिंक्स, जूस वगैरह जो भी आप पैक करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें।
जी जी बिल्कुल।
अच्छा, इसके लिए फूड लाइसेंस भी तो लेना पड़ता होगा जो फैक्ट्री चलने को।
देखिए, लोन होने के बाद, जहाँ फैक्ट्री स्टार्ट होने के बाद फूड लाइसेंस जो एफएसएसआई जो होता है, तो उसका भी लाइसेंस हमारा हमारे यहाँ जो भी डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन वो हेल्प करते हैं कस्टमर को एफएसएसआई का लाइसेंस लेने के लिए, मतलब वो सारा मतलब प्लान में है।
हाँ। हम्म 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 अच्छा, अगर हम नए युद्ध में हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है, हमको मैक्सिमम आपके तरफ से कितना मिल सकता है उद्योग विभाग की तरफ से?
और हम्म हम्म देखिए, मैक्सिमम का तो कोई लिमिट नहीं है, आप पाँच करोड़ भी ले सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट
हम्म मतलब हम ये सोच रहे हैं कि जो बेरोजगार लोग हैं, सपने देखें तो कितनी ऊंची देखें, मतलब कहाँ तक आप सपोर्ट कर सकते हैं?
जी हाँ। देखिए, सपने देखने की अगर बात है और पूरा करने की बात है तो यहाँ पे उद्योग विभाग उनको पूरा सपोर्ट करता है।
हाँ।
हाँ, कहीं भी वो दब नहीं सकते। लेकिन गवर्नमेंट का स्पेशल वो है कि जो स्टार्ट करना चाहते हैं, एक्चुअली स्टार्टिंग में लोग डरते हैं थोड़ा सा, तो 10 लाख तक का अगर लोन लेते हैं, 10 लाख तक की फंडिंग लेते हैं बैंक से, तो उनको कोई कुछ गिरवी नहीं रखना पड़ता है बैंक को।
हम्म हम्म
लेकिन इसके बाद अगर वो लोन लेते हैं 11 लाख या 15 लाख, तो उसके ऊपर बैंक थोड़ा सा गिरवी रखने की बात करती है।
हम्म हाँ, मतलब दस लाख के नीचे आप अगर लोन ले रहे हैं तो आपको इजीली मिल जाता है। दस लाख के ऊपर आपकी औकात देखी जाती है कि आपकी वैल्यू क्या है, आप इतना दे रहे हैं आपको, तो आप उसको रिटर्न कर पाएंगे कि नहीं, या आपको सरकार आप पे क्यों इन्वेस्ट करे भाई, आप उस लायक हैं कि नहीं।
वैल्यू क्या, राइट,
तो ये चीज़ें देखती है और कोई भी देखता है, अगर जो पैसा इतना लगा रहा है तो आपको जांच परख करेगा।
जी जी
तो अगर ज़्यादा चाहिए, बिना वो उसका चाहिए आपको, बिना गारंटी का, पहले दस लाख लें, बिजनेस शुरू करें, फिर बिजनेस बढ़े, फिर उस पर ले सकते हैं।
जी
या अगर आपके पास कुछ है उस तरह का दिखाने के लिए, ज़मीन वगैरह, बिल्डिंग वगैरह, ये सब चीज़ें, तो आप बड़ा लोन ले सकते हैं।
हम्म हम्म
अच्छा, बहुत सारे लोगों के मन में ये दिमाग में बैठ चुका है कि उद्योग विभाग जाएंगे, किसी को कुछ देना पड़ेगा, या बैंक में जाएंगे लोन के लिए तो किसी को कुछ देना पड़ेगा। सच में ऐसा है कुछ?
देखिए, अब पहले की बात तो मैं नहीं जानता, लेकिन मैंने भी कहीं ना कहीं सुना है कि इस तरह की दिक्कत आती थी। लेकिन इन्हीं सारी चीज़ों को देख करके गवर्नमेंट ने डीआरपी का रिक्रूटमेंट किया है।
हम्म
तो उसमें क्या है कि यहाँ पे एक रुपये का भी लेन देन का कुछ है ही नहीं, एकदम से कोई भी आया अपना बिना एक रुपये भी खर्च किए शुरू कर सकते।
देखिए, मैं मेन बात मैं बताता हूँ आपको ना कि भाई अगर आप में कुछ कमी है वो छिपाने के लिए लोग इधर उधर करने लगता है। अगर आपका पेपर सही है, आप सही हैं, आपकी नीयत साफ है कि भाई हमें उद्योग लगाना है, और अगर सही व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो गई तो कहीं कुछ देना लेना नहीं होता है। अगर किसी थर्ड पर्सन से पूछेंगे तो सिर्फ इन तक पहुंचाने के लिए वो पैसा ले लेगा कि भाई हम मिलवा देते हैं, हम आपका करवा देंगे, इनका तो करवाना काम है, ये करवाएंगे ही, या बीच में आपसे झूठ बोल के कि भाई उनसे हम बोले हैं करवा देंगे, आपसे कुछ ले लेगा।
राइट राइट बिल्कुल। हम्म
तो ज़रूरत है बस आपको जागरूक होने का, नियम के बारे में जानने का, और जो योजनाएं हैं सरकार की उसके बारे में जानने की जरूरत है और सही पर्सन की भाई किससे मिले इस योजना के लिए। तो अंदर में बैठे जीएम साहब भी बैठे हैं, सारे विभाग के लोग बैठे हैं और ये डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स पर्सन से हम आपकी बात करा रहे हैं।
जी जी जी
तो सीधे आप, मैं सर का कोशिश करूंगा कि आपका नंबर पब्लिकली मैं दे सकता हूं, इसमें मैं नंबर दूंगा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल दे सकते हैं।
हाल चाल के लिए, गुड मॉर्निंग के लिए बात ना करें, सीधे अगर ज़रूरत है आपको, सीधे अगर आप चाहते हैं कि भाई हम हमें इस योजना का लाभ लेना है, हम उद्योग उद्यमी बनना चाहते हैं, कुछ उद्योग शुरू करना चाहते हैं, पूरा गाइडलाइन सरकार भी अब जागरूक हो चुकी है लगातार। ये नया पोस्ट बना है आप लोगों का ना, पहले पहले ये पोस्ट नहीं था DRP का।
जी DRP हाँ। नहीं था,
ये चीज़ें इसीलिए हुआ कि भाई लोगों में इसकी जागरूकता बढ़ाई जाए, जागरूकता फैलाई जाए और ये चीज़ें आप लोगों की जिम्मेवारी हो जाती है। सर का नंबर मैं दूंगा, कुछ भी इंक्वायरी हो सीधे कॉल करें और सीधे यहाँ पे पहुंचेंगे।
जिम्मेदारी हो जाती है।
gopalganj में नया jila udyog kendra बन चुका है, ये साइड में बंजारी से आगे में ये फतहावाला रोड में, बाकी हर जिले में इस तरह का उद्योग केंद्र होगा। आप सीधे उद्योग केंद्र में जाएं, DRP से मिलें और सारी योजनाओं का लाभ लें। पूरा लिस्ट मैं टेलीग्राम अपने चैनल पे भी डाल दूंगा और या ये सारी योजनाओं का अलग अलग वेबसाइट भी है, आप उस वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे भी जानकारी मिल जाएगी। बाकी आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के जरूर बताइए और सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद इतना समय देने के लिए।
जी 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 आपको भी धन्यवाद।
हम चाहेंगे कि इस वीडियो को शेयर करें ताकि इस इन सभी योजनाओं के बारे में, सरकार की जो भी योजनाएं आ रही है उनके बारे में लोगों को जानकारी मिल सके। बाकी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।